नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। धनतेरस के दिन खरीद लाना सारा घर धन से पूरा भर जाएगा। दोस्तों, यह वीडियो ध्यान से देखना, धनतेरस के दिन खरीद लेना यह एक चीज तेरह गुना बढ़ जाएगा प्रभाव, पूरे साल होगा धन की बरसात, नहीं सताएगी गरीबी। अगर आप भी गरीबी से लंबे समय से गुजर रहे हैं, परेशान हो चुके हैं, आप चाहते हैं कि ये जिद्दी रूपी पापी रूपी गरीबी आपसे कोसों दूर भाग जाए, तो वीडियो को ध्यान से देखना। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को धनतेरस के दिन कुछ ऐसी सामग्री हैं जिसे घर में खरीद करके लाने से तेरह गुना ज़्यादा धन की हमारे घर में बरकत होती है, प्रभाव बढ़ जाता है। ये जानकारी दूंगा। निन्यानवे प्रतिशत लोग, लगभग निन्यानवे या फिर कहें कि नब्बे प्रतिशत लोग गलती करते हैं। धनतेरस के दिन कुछ ऐसी सामग्री घर में खरीद करके लाते हैं जिसे धन की घर में आपके बढ़ोतरी होने की बजाय धन का क्षय होना शुरू हो जाते हैं, अर्थात ये सामग्री धन का नाश करते हैं। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा क्यों मनाते हैं धनतेरस, आखिर क्यों मनाते हैं धनतेरस, धनतेरस मनाने के पीछे क्या कारण है और धनतेरस के दिन हमें कौन सी सावधानी बरतनी चाहिए, क्योंकि धनतेरस के दिन माता लक्ष्मी जी प्रत्येक मनुष्य के द्वार में धन देने स्वयं जाती हैं, जिसे माता लक्ष्मी जी, माँ लक्ष्मी जी आपके घर में बिना हिचकिच, बिना किसी भी प्रकार के रुकावट के आपके घर में जाती हैं। आज ये भी मैं आपको बताऊंगा। अगर आप भी माता लक्ष्मी जी को सच्चे दिल से मानते हैं, आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी आपके घर में आ जाएं, आपकी गरीबी को मिटा दे, तो कमेंट बॉक्स में जय माता लक्ष्मी जी जरूर लिखना और अपने फ़ायदे के लिए वीडियो को जरूर देखना। धनतेरस 2022 में कब है? तो पंचांग के अनुसार इस साल धनतेरस 23 अक्टूबर रविवार 2022 में है। आइए जानते हैं धनतेरस क्यों मनाते हैं। तो धनतेरस मनाने के पीछे बहुत सारी पौराणिक कथा है। माना जाता है कि भगवान धन्वंतरी इस दिन समुद्र मंथन के दौरान हाथ में अमृत कलश लेकर के प्रकट हुए थे। धन्वंतरी देवताओं के वैद्य हैं। एक बार समुद्र मंथन करने का निश्चय देव और मनुष्य यानी देव और दानव दोनों ने किया, तो चौदह रत्नों में से धन्वंतरी भगवान भी प्रकट हुए। धन्वंतरी भगवान विष्णु जी के अवतार हैं, अमृत कलश लेकर प्रकट हुए थे, इसीलिए इनका जन्मोत्सव भी धनतेरस के दिन मनाया जाता है भगवान धन्वंतरी का। धन्वंतरी भगवान लोगों की बीमारी को दूर करते हैं। तो आइए जानते हैं कि आखिर धनतेरस क्यों मनाते हैं, इसके पीछे क्या कारण है। तो कथा के अनुसार एक बार भगवान विष्णु और लक्ष्मी जी यानी कि दक्षिण दिशा की ओर जा रहे थे पृथ्वी लोक पर।
तो जो आगे आगे भगवान विष्णु जा रहे थे और पीछे पीछे माता लक्ष्मी जी तो एक जगह रुककर भगवान विष्णु जी ने माता लक्ष्मी जी से कहा कि आप रुक जाइए, मैं थोड़ी देर में आता हूँ। आप जब तक मैं आना जाऊँ, आप यहाँ से हिलना डुलना नहीं और मेरे पीछे मत आना। भगवान विष्णु इतना कहकर चले गए। माता लक्ष्मी जी कुछ देर खड़ी रही, फिर इसके बाद उनके मन में कौतूहल हुआ कि आखिर भगवान कहकर गए तो गए कहाँ, क्या कारण हो सकता है। मन चंचल होने के कारण माता लक्ष्मी जी भी पीछे पीछे चली आईं और देखती हैं चुपके से कि भगवान कहाँ गए हैं। आगे बढ़ती हैं तो उन्हें सरसों का यानी कि फूल जो खेती होती है, सरसों का खेती मिला और वहाँ पर देखती हैं कि बहुत सारे सरसों के फूल खिले हुए हैं। उन फूलों को वो अपने बालों पे लगा देती हैं, यानी अपने सौंदर्य को बढ़ाने के लिए और श्रृंगार के लिए लगा लेती हैं। इतने में ही वहाँ से भगवान विष्णु जी वापस आए और आते ही देखा कि माता लक्ष्मी जी पीछे पीछे चली आई हैं तो उन्हें क्रोध आया और भगवान विष्णु जी ने माता लक्ष्मी जी को श्राप दिया कि तुम किसान के फूल बिना पूछे क्यों तोड़ लिए, क्यों नुकसान किए, जाओ अब तुम बारह वर्ष तक इसी किसान के घर में रहोगी, बारह वर्ष बाद ही मेरे पास आओगी। इतना कहकर भगवान विष्णु जी चले गए। माता लक्ष्मी जी वहीं पर रूप धारण करके उस किसान के घर में रहने लगी और बारह साल के देखते देखते वह किसान धनपति बन गया, धनवान बन गया। उसके घर में किसी प्रकार की कोई कमी नहीं हुई। बारह वर्ष बाद यानी जब वापस भगवान विष्णु जी माता लक्ष्मी जी को लेने आए और माता लक्ष्मी जी भी जाने को तैयार हुई तो किसान पैर पकड़ लिया और बोला, नहीं माते, आपको नहीं जाना है, और भगवान विष्णु जी को भी नहीं जाने दिया। बोले, अब आप लोग नहीं जाओगे, आप लोगों के कारण ही हमारी निर्धनता दूर हुई है, इसलिए आप लोग हमारे साथ घर में ही रहोगे। और उस दिन धन त्रयोदशी यानी कि त्रयोदशी तिथि थी, धनतेरस का जो दिन था वो था इस दिन जिस दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी जाने को तैयार थे। तो इतने में भगवान विष्णु जी ने कुछ कौड़ियाँ दिया, उसमें से चार कौड़ियाँ उनके हाथ में देकर कहते हैं, जाओ इसे गंगा जल में आप बहा देना। इतना कहकर वह कौड़ी लेकर किसान चला गया गंगा स्नान करने और वहां पर जब डुबकी लगाता है, हाथ को नीचे करता है, जब गंगा जल में डालता है तो इतने में उसमें से चार हाथ निकलते हैं और उस कौड़ी को ले लेते हैं। तो इतने में वो किसान बोलता है कि हे गंगा मैया, आप कौन हैं? तो वो बताती हैं कि मैं गंगा मैया हूँ और ये जो कौड़िया जिन्होंने दिया है वो साक्षात माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी हैं, तुम्हारे घर में पधारे हैं। बस इतना सुनते ही उसके मन में बड़ा कौतूहल भगवान का दर्शन करने के लिए हुआ। वह दौड़ा दौड़ा अपने घर चला आया और माता लक्ष्मी का पैर पकड़ लिया, भगवान विष्णु जी का पैर पकड़ लिया और कहता है, प्रभु और माता लक्ष्मी जी, आप हमारा घर छोड़कर मत जाइएगा।
तो भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी कहते हैं कि आज धन त्रयोदशी तिथि है, आज के दिन माता लक्ष्मी कहते हैं कि आज आप हमारे निमित्त दीपक जलाओ, पूरे घर को दीपक से सजा दो और आप हमारी पूजा करो। आज हमारी शाम के समय जो पूजा करेगा और दीपक जलाएगा, मैं उसके घर में साल भर रहूँगी। तो इस प्रकार से उसे वचन देकर और उसको इस प्रकार से नियम पूजा पाठ का बताकर और दीपक जलाने की विधि बताकर फिर भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी अपने लोक बैकुंठ को चले गए। बस उस दिन से धनतेरस का पर्व मनाया जाने लगा और उस दिन से धनतेरस की शुरुआत हो गई। आइए जानते हैं साल 2022 के धनतेरस के पूजन शुभ मुहूर्त के बारे में। तो 23 अक्टूबर को शाम पाँच बजकर चौवालीस मिनट से छः बजकर पाँच मिनट तक रहेगा। प्रदोष काल का समय शाम पाँच बजकर के चौवालीस मिनट से आठ बजकर सोलह मिनट तक प्रदोष काल में अगर आप माता लक्ष्मी जी के पूजन करते हैं तो अति उत्तम माना जाता है। जो लोग चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी को प्रसन्न करना चाहते हैं, घर से गरीबी दूर करना चाहते हैं, तो इस दिन श्री सुक्तम का पाठ करें। मान्यता है कि जो व्यक्ति इस दिन माता लक्ष्मी जी धन्वंतरी भगवान कुबेर जी की पूजा करते हैं, उसे धन, यश, मान सम्मान, प्रतिष्ठा की प्राप्ति होती है। ऐसा व्यक्ति निरोग रहते हैं। चलिए अब जानते हैं धनतेरस के दिन हमें क्या नहीं खरीदना चाहिए, क्योंकि 90% लोग गलत चीज़ें का चयन करते हैं, जिससे उनके घर में धन आने की बजाय धन का नाश होने लगता है। दोस्तों, इस दिन आप प्लास्टिक की चीज़ें भूलकर भी ना खरीदें। बहुत से लोग प्लास्टिक की चीज़ें खरीद लेते हैं तो भूल कर ना खरीदें, साथ ही चीनी मिट्टी की चीज़ें भी ना खरीदें। इस दिन आप यानी कि टूटी हुई चीज़ें आप बड़े ध्यान से सुनिए और देखिए, वीडियो को ध्यान से देखना। अगर मान लीजिए कोई झाड़ू टूटी है या फिर मान लीजिए आप बर्तन खरीद रहे हैं टूटा फूटा हुआ है, तो ऐसी चीज़ें भी भूल कर ना खरीदें। खासकर इस दिन आप प्लास्टिक की चीज़ें भी ना खरीदें, इसका विशेष रूप से ध्यान रखें। आप जो भी खरीदें आप ध्यान रखें कि वो चीज़ें बिल्कुल सही होनी चाहिए। इस दिन दीपक लोग लेते हैं तो ध्यान से देखिएगा, टूटा फूटा हुआ दीपक भी नहीं होना चाहिए। और इस दिन लोहा वगैरह मत खरीदेगा, लोहे की चीज़ बिल्कुल भी ना खरीदें। इन चीज़ों का विशेष रूप से ध्यान रखिएगा, यानी कि लोहा भी ना खरीदें, ये शनि का कारक माना जाता है। इसलिए धनतेरस के दिन लोहा तो बिल्कुल भी ना खरीदें, प्लास्टिक बिल्कुल ना खरीदें, चीनी मिट्टी की चीज़ें बिल्कुल ना खरीदें। यानी कि आप मिट्टी की चीज़ें खरीद सकते हैं, लेकिन आपको कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो नहीं खरीदना, जैसे कि दीपक वगैरह खरीद सकते हैं। आइए जानते हैं कि धनतेरस के दिन कौन सी चीज़ घर में लाने से आपके घर में तेरह गुना ज़्यादा वृद्धि होती है और पूरा घर धन से भर जाता है।
दोस्तों, पहली चीज़ है कमल गट्टे का माला या फिर बीज। माता लक्ष्मी जी को बहुत ही प्रिय है। यह एक चीज़ ज़रूर घर लेकर आएँ, यानी कमल गट्टे का माला या फिर बीज। कमल पर विराजती हैं माता लक्ष्मी जी, इसलिए कमल गट्टे का बीज बहुत ही प्रिय होता है। धनतेरस के दिन आप इसे लेकर आएँ और धन के स्थान पर रख दें तो तेरह गुना आपके घर में धन की वृद्धि करता है। या फिर आप माता लक्ष्मी जी और गणेश भगवान की चांदी का सिक्का लेकर आएँ तो घर में तेरह गुना वृद्धि होती है। दोस्तों, धनतेरस के दिन आप एक झाड़ू यानी दो झाड़ू ज़रूर लेकर आएँ। सिंगल झाड़ू कभी ना लेकर आएँ, दो झाड़ू। दो झाड़ू लेकर आएँ और आप दीपावली के दिन इसकी पूजा करें। फिर आप धनतेरस के दिन लेकर आएँ और इसे दीपावली के दिन पूजा करें और घर की सफ़ाई बाद में करें अगले दिन तो पूरा घर धन में भरा रहता है। दोस्तों, धनिया, माता लक्ष्मी को बहुत ही प्रिय चीज़ है धनिया। ये आपके घर में तेरह गुना धन को वृद्धि को बढ़ाता है, धन में लाभ दिलाता है, इसलिए आप इसे ज़रूर लेकर आएँ तो लाभ होता है। कभी भी धन की कमी नहीं होती, घर में सुख समृद्धि की बाढ़ सी आ जाती है, घर में बरसात हो जाती है, आपकी कई जन्मों की गरीबी मिट जाती है, लाभ के लाभ मिलते हैं और माता लक्ष्मी जी स्वतः खींची चली आती हैं। दोस्तों, इस दिन माता लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए कौड़ी और गोमती चक्र भी ज़रूर लेकर आएँ। गोमती और कौड़ी लेकर आते हैं तो निश्चित तौर पे माता लक्ष्मी प्रसन्न हो जाती हैं। पीतल का बर्तन भी ज़रूर लेकर आएँ। पीतल का बर्तन समुद्र मंथन के दौरान धन्वंतरी भगवान अमृत का कलश जो लेकर आए थे वो पीतल का ही बर्तन था, इसलिए पीतल का बर्तन ज़रूर धनतेरस के दिन लेकर आएँ। सारा घर धन से भर जाएगा, धन में तेरह गुना वृद्धि होगी, धन की कमी कभी नहीं महसूस होगी। दोस्तों, खासकर ध्यान रखिएगा, इस दिन आप यानी कि फिटकरी भी लेकर आ सकते हैं। इस दिन आप माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए माता लक्ष्मी की प्रिय वस्तु चरण पादुका भी लेकर आ सकते हैं। इससे भी माता लक्ष्मी जी स्वतः खींची चली आएँगी। दोस्तों, ये वस्तुएँ ज़रूर लेकर आएँ, तेरह गुना धन को में वृद्धि कराएँगे और लाभ की प्राप्ति होगी, पूरा घर धन से भर जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट में लिखेगा माँ लक्ष्मी जी आपका स्वागत है हमारे घर में, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय माँ लक्ष्मी।